Hey guys welcome to my channel. तो स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल में। गाइस आज हम दोबारा से खेल रहे हैं माइनक्राफ्ट। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी को यार दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ guys. Happy Diwali to everyone guys. यार देख सकते हो काफ़ी नाइट हो गई है और देख सकते हो मैंने दिवाली के अवसर पर ये शाम में बनाया है, क्योंकि यार एक बोल सकते हो ना, एक हमें याद रहेगा कि हम दिवाली के टाइम पे ये बनाया था, क्योंकि यार कुछ होते हैं ना चीज़ें यार जिसे हमें मेमोरी में कैद करनी होती है ना, इसलिए हमने ये बनाया है। काफ़ी सही लग रहा है। देख सकते हो नीचे ग्लो स्टोन लगाए ताकि उसमें विजिबिलिटी बनाए रखे, वहाँ पे नॉर्मली मॉब स्पॉन ना हो, इसलिए मैंने ये किया है गाइस। और गाइस आप मुझे बताइए कमेंट में कि आप दिवाली किस तरह से सेलिब्रेट करते हो, फटाके वटाके बजाते हो या नहीं। बेसिकली मैं तो बजाता नहीं हूँ, क्योंकि यार अभी मतलब छोटे थे तभी बजाते थे। अभी मैक्सिमम चीज़ें तो हम दिया वगैरह यूज़ करते हैं, मतलब बाहर दिया वगैरह लगाना, फिर साथ ही मिठाई वगैरह खाना, बाकी तो चीज़ें हम फटाके वटाके नहीं फोड़ते गाइस। तो आप मुझे बताइए आप किस तरह से सेलिब्रेट करते हो गाइस। और देख सकते हो इसी अवसर पर हमने ये बनाया हैप्पी दिवाली का एक बोल सकते हो नेम लिखा है। तो यार अभी हम थोड़ा दिवाली सेलिब्रेट करते हैं माइनक्राफ्ट के अंदर, जो कि हमारे पास फायर वर्क्स होते हैं उसको उड़ा के करेंगे, जिसे बनाने की रेसिपी नॉर्मल है। हमें सबसे पहले फायर वर्क स्टार बनाने होते हैं, जिसे हम कोई भी कलर के बना सकते हैं। नॉर्मली आपके पास जो भी कलर हो उसको आप कंबाइन कर सकते हो विद गन पाउडर। आपको मेन चीज़ है इसमें गन पाउडर, उससे आप बना सकते हो, उसके साथ पेपर के साथ कंबाइन कर लो, आपको फायर वर्क रॉकेट्स मिल जाएंगे, जिसे आप इलाइट्रा के साथ भी यूज़ कर सकते हो। माइनक्राफ्ट में वो इसलिए होते हैं ताकि आपके दोस्त को पता चले कि आप इस साइड हो, वो लोकेशन देने के लिए यूज़ कर सकते हो, जैसे कि फ्लेयर गन होती है ना, उसी टाइप का है। तो यार वहाँ पे जाने से पहले डे कर लेते क्योंकि क्रीपर वगैरह आ जाएगा तो तोड़ देगा वो मेरा। तो सो लेते हैं सबसे पहले फटाफट, फिर चलते हैं उसके ऊपर रॉकेट्स वगैरह यूज़ करेंगे। मैंने बना के रखे उस चेस्ट में ताकि यार टाइम वेस्ट ना हो। तो चलो यार डे हो गया है, उसके बाद हम बीकन वगैरह बना लेंगे, क्योंकि वो है हमारा बीकन का काम रह गया है, क्योंकि नेदर स्टार तो आपने देखा होगा हमने बना लिया था। तो यार चलो थोड़ा फायर वर्क करते हैं, मतलब दिवाली सेलिब्रेट करते हैं, क्योंकि माइनक्राफ्ट में भी कुछ करना होगा हमें। तो चलो थोड़े बहुत मैंने रॉकेट्स बना रखे अलग अलग कलर के, जितने पास मेरे पास डाई थी ना जो अवेलेबल थी उतनी बना ली है मैंने। और गन पाउडर की तो कोई कमी नहीं, मुझे एक्सपी फार्म से बहुत सारा गन पाउडर मिलता ही रहता है। ये नाइट में चलाएंगे ना गाइस काफ़ी सही लगेंगे, बट यार नाइट में मेरे को मॉब का भी खतरा होगा, इसलिए मैंने नाइट को या मतलब बोल सकते हैं सो गया नाइट को। तो चलो यहाँ पे थोड़े बहुत उड़ा लेते हैं ताकि यार अपनी दिवाली सेलिब्रेट कर सके। बस आपको एक बार क्लिक करना है, ये ऊपर जाएंगे और अपना इफेक्ट दे देंगे, जो भी कलर का, रेड कलर का था तो रेड कलर का। इस तरह से आप सेलिब्रेट कर सकते हो माइनक्राफ्ट के अंदर। यार कोई नहीं, इस तरह से हम सेलिब्रेट कर लेते हैं थोड़ी टाइम। ओ गाइस बढ़िया, क्या सही सीन लग रहा है गाइस, देख सकते हो बढ़िया सा। और बारिश भी रुक जाए तब तक हमारा बीकन वगैरह बना सके। तो चलो यार जितने हो सके छोड़ देते हैं फटाफट से। ओ गाइस बहुत बढ़िया, तो यार काफ़ी सही है। और थोड़े बहुत मैं मतलब बोल सकते हो माइनक्राफ्ट के अंदर ब्रेड और चिकन खा के बोर हो गए। आज दिवाली के दिन चिकन वगैरह नहीं खाएंगे, कुछ मीठी चीज़ खाएंगे, जिससे कि यार कुकीज़ वगैरह मिल जाए। तो देख सकते हैं फार्मर वगैरह होगा मेरे फार्म में, तो उसका से कुकीज़ वगैरह लेंगे एमरल्ड से। ओ गाइज ये तो पिंक कलर के कितना बढ़िया लग रहा है। और ये फाइनली सेवन है, इसको भी छोड़ देते।
और मैंने क्रॉसियर एनेबल किया है गाइस, क्योंकि सीख रहा हूँ मैं क्रॉसियर से, काफ़ी सही होता है गाइस ये। तो ये देखो ये ग्रीन कलर के काफ़ी सही लग रहे हैं। तो चलो यार सेलिब्रेट तो कर लिया, अभी हम चलते हैं कुछ मिठाई वगैरह खाने के लिए। तो देखते हैं हमें फार्मर कुछ देता है या नहीं। मेरे पास एमरल्ड तो है क्योंकि मैं ट्रेडिंग करते रहता हूँ बीच बीच में, क्योंकि अभी मुझे कैटोग्राफर से मैप वगैरह चाहिए। एक तो वुडलैंड मेंशन का भी मैप चाहिए साथ साथ मतलब। तो चलो इस गेट से चलते हैं। तो गेट देख सकते हो मैंने एक ही बटन पे किया, एक बटन दबाऊंगा ना तो दोनों गेट खुल जाएंगे। तो वही खासियत होती है, इसको मैंने कैसे बनाया है, इसमें रेड स्टोन का करंट देके बनाया। अगर आपको पता नहीं है तो मुझे बताइए, मैं आपको इसका वीडियो बना के दे दूंगा गाइस। तो चलो यार चलते हैं अंदर। और गाइस आपको ये हैप्पी दिवाली नाम पसंद आएगा होगा ना, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए ताकि यार एक अप्रिसिएशन मिल जाए गाइस। तो चलो यार चलते हैं अभी अंदर। और गाइस फार्मर किधर हो भाई, ये रहा अंदर फार्मर। इससे देखते हैं कुछ मीठी चीज़ दे देगा तो काफ़ी सही हो जाएगा भाई। कुकीज़ वगैरह देख, तो ये कुकीज़ दे रहा है हमें लेवल थर्ड पे। तो यार लेवल टू तो है ये, हम मैंने कर लिया था इसको। तो चलो यार ब्रेड नहीं लेंगे अभी, ये लेंगे क्योंकि ये थोड़ी सी मीठी चीज़ होती है। तो यार ठीक है, बस हो गए, ज़्यादा एमरल्ड नहीं खर्च करेंगे क्योंकि यार कैटोग्राफर के लिए भी चाहिए मुझे। तो चलो ये कुकीज़ खा के हमारा मतलब बोल सकते हो दिवाली सेलिब्रेट करते वैसे भूख तो नहीं लगी है, पर चलो थोड़े खा लेते। तो चलो खा लिया है। तो अभी चलते हैं बाहर। अभी हमें मेन काम करना है हमारा, बीकन बनाना है सबसे पहले। तो बारिश भी रुक गई है, बहुत बढ़िया। तो नहीं रुकी है यार, मेरे को लगा रुक गई है। और ये क्या बीच बीच में आते हैं ये गधे, इनको यार मेरे को मतलब इसका कुछ यूज़ नहीं होता। मैं तो कभी वेंडिंग ट्रेडर से कुछ ट्रेड नहीं करता हूँ लिटरली बताऊँ तो। यार इसको मेरे को मारना मालूम हो रहा है, ये थूकेंगे ना, निकल बे। अरे यार क्या खुल गया, मेरे पे थूकोगे तुम, निकलो। तो चलो यार इनसे लीड वगैरह तो मिल जाती है, इसलिए ही काम के आते हैं, बाकी दिन का कुछ काम नहीं होता है। तो चलो यार अभी हमें बनाना है बीकन, उसके लिए मुझे क्राफ्टिंग टेबल चाहिए। तो क्राफ्टिंग टेबल हमारा इस साइड है। नॉर्मल रेसिपी आपको ग्लास चाहिए, एक नेदर स्टार चाहिए और कुछ ऑब्सिडियन चाहिए, तो हम बना सकते हैं उससे बीकन। तो चलो बना देते हैं, यहाँ पे है हमारा। तो चलो यार डायमंड एक मैंने इसलिए ताकि वो रेसिपी मैं ट्राई कर सकूँ, जो कि मैंने आपको बताया था माइनक्राफ्ट के अंदर की ट्रिक। तो चलो बीकन बना लेते हैं। तो बहुत बढ़िया बीकन बन गया। अभी देखो बीकन के अंदर आप बोल सकते, जैसे कि मुझे पता है एक पिरामिड टाइप बनाना होता है, जिससे हमें बहुत सारी मतलब पावर मिल सकती है। जब हम उसके रेंज में रहते हैं ना, उसे हमें काफ़ी सही पावर मिलती है गाइस। तो वो भी बनाएंगे। तो उसमें हम थोड़े बहुत गोल्ड के ब्लॉक यूज़ करेंगे, जो कि मैं नेदर से लेके आया था। आपने देखा होगा कि मुझे नेदर में एक बहुत अलग टाइप की बिल्डिंग मिली थी, जिसमें मुझे गोल्ड के ब्लॉक मिले थे। तो वहाँ से मैंने कुछ गोल्ड वगैरह इकट्ठा किया था, बट उस गोल्ड को मैं एन्चेंटेड एप्पल बनाने के लिए रखा था, बट वो तो रेसिपी नहीं है, तो वो गोल्ड ऐसे ही रखा है, उसको यूज़ कर लेते इसी काम के लिए कि वो रखे। और नॉर्मली अगर वो पिरामिड जो है आप गोल्ड से बना लो, आप साथ आयरन के ब्लॉक से बना लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, नॉर्मली सबसे सेम इफेक्ट देता है, सिर्फ वो लुक के लिए आप यूज़ कर सकते हो आपके पास जो भी ब्लॉक है। तो मैं थोड़े बहुत आयरन के ब्लॉक ले लेता हूँ। तो चलो यार काफ़ी सारे आयरन के ब्लॉक भी हमारे पास है।
और आयरन तो हमें मेरे को मिल जाएगा मेरे iron farm से। तो चलो वहाँ से लेके आ जाते हैं क्योंकि वहाँ पे काफ़ी सारा आयरन है। मैंने दो तीन बार तो निकाला भी था, बट वहाँ पे दो at a time iron golem spawn हो रहे हैं क्योंकि ट्वेंटी विलेजर है मेरे पास, तो काफ़ी एफिशिएंट है। अगर आपने वो iron farm का वीडियो नहीं देखा है तो देख लेना गाइस, बना लेना। आपके पास कोई भी वर्जन हो तो वर्क कर लेगा बेसिकली, क्योंकि काफ़ी सही है और काफ़ी हमने बराबर बनाया, मतलब जो रिक्वायरमेंट होती है ना उसको सेटिस्फाई करके ही बनाया है। तो चलो यहाँ पे मुझे कुछ ज़ॉम्बी की ज़रूरत नहीं है, मैंने वो प्लेटफॉर्म तो बनाया था ज़ॉम्बी को घुमाओ, बट कोई ज़रूरत नहीं, विलेजर नॉर्मली अपने आप स्पॉन कर देते हैं, उनको डराने की ज़रूरत नहीं होती है। तो चलो अभी देखते हैं यहाँ पे कितना आयरन हो गया है। तो चलो यहाँ से ले लेते हैं। ओ गाइस कितना आयरन हो गया यार, मतलब देख सकते हो मैं थोड़ा सा जगह भी खाली करनी पड़ेगी मेरे को, तो वो उसका मिल जाएगा, कोई नहीं। और ये फ्लावर क्यों मिलते हैं मुझे पता नहीं, आयरन गोलम मरने पे मिलते हैं ये फ्लावर्स। और कितने फ्लावर्स है, इसका यूज़ क्या है, कुछ भी नहीं है, बस कलर के लिए यूज़ कर सकते हो। मैंने इसका यूज़ किया था कलर के लिए। तो चलो यार इतने काफ़ी हो जाएंगे मेरे को लगता है। तो चलो यार काम तो हो गया, अभी देख लेते हैं हम कितने से आयरन ब्लॉक बना सकते हैं। बेसिकली काफ़ी बना लेंगे, और मुझे तीन लेयर का बनाना है तो मुझे काफ़ी सारे आयरन ब्लॉक लगने वाले हैं। तो देख लेते हैं एक बार कितने बन सकते हैं आयरन के ब्लॉक। तो चलो बना लेते हैं। तो चलो कितने हो सकते हैं यार, मुझे मतलब ये माइनक्राफ्ट के अंदर हमारे मोबाइल के अंदर से टैप टैप करना होता है, ये पता नहीं यार इसका मतलब बोल सकते हैं एक ही टाइम पे ऐसा बनाने का कोई बटन ही नहीं है। पीसी में तो बहुत कुछ है यार, क्या ही बोले यार। तो चलो गाइस देख सकते हो मैंने दो स्टैक और एक ट्वेंटी सिक्स बना लिए, ये इतने काफ़ी हो जाएंगे मेरे को लगता है बहुत हो गई है, इतनी भी जरूरत नहीं है हमें। बट चलो यार कोई नहीं, इसे मैं रख दूंगा क्योंकि वो बहुत सारे आयरन होते हैं ना, सिक्सटी फोर सिक्सटी फोर, तो अगर ब्लॉक हमारे पास सिक्सटी फोर हो तो ज़्यादा स्पेस हो जाएगा ना, इसलिए ब्लॉक ही बना के रखेंगे। और अभी मेरे को दो तीन दिन में फिर से वो फुल भर जाएगा, इतना मेरे को यकीन है मेरे iron farm पे। तो देख लेना अगर आपने वीडियो नहीं देखा iron farm का, काफ़ी सही है गाइस। और जैसा मैंने किया वैसा करोगे ना तो आपका iron farm बिल्कुल सही से वर्क करेगा, कोई उसमें मतलब थोड़ा सा दिक्कत आती है विलेजर को ट्रांसफर करने मेहनत लगती है गाइस, वो मेहनत का फल बहुत ही बढ़िया है। तो मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे बीकन बना दे, तो यहाँ का थोड़ा एरिया साफ कर लेते हैं। तो यार रेन कब बंद हो गया यार, मेरे को रेन से इरिटेट हो रहा हूँ मैं, बट चलो हो जाएगी कोई नहीं। आज दिवाली है तो कोई मतलब एकदम हैप्पीली काम करेंगे, आज कोई फाइट वगैरह नहीं ले रहे, जस्ट क्रिएटिव चीज़ें कर रहे हैं जो कि बीकन है। तो चलो यार उसके लिए मैं क्या करने वाला हूँ, तो सपोज करो यहाँ पे मिडल में बनाएंगे हम। अभी मैं गिन के नहीं लगा रहा हूँ बट यार अंदाजे से ले रहा हूँ। तो चलो ये सेंटर पॉइंट है। अभी मुझे क्या करना है, थ्री ब्लॉक ऊपर ले जाना है। तो सबसे पहले मैं इसको ऊपर ले जाता हूँ जो मुझे ब्लॉक चाहिए। तो चलो यहाँ पे इस ब्लॉक पे ले जाते हैं, वन टू थ्री। अब इसको तोड़ देता हूँ मैं, सपोज करो इसको तोड़ देना पड़ेगा मुझे, क्योंकि मुझे इसके साइड पे आयरन के नहीं गोल्ड के ब्लॉक लगाने हैं। तो यार मुझे पिकैक्स भी लेके आनी पड़ेगी मेरी, तो पिकैक्स मेरे पास नहीं है शायद यार, क्या करता हूँ गाइस मैं, पिकैक्स मैं भूल गया, तो पिकैक्स मुझे लेके आना पड़ेगा। तो चलो यहाँ से पिकैक्स ले लेते हैं और बारिश भी बंद हो जाए यार, कि वो बहुत इरिटेट कर रही है बारिश भी। तो यार मेरे को इफिशियंसी की एक बुक चाहिए गाइस मेरे को लगता है, क्योंकि बोल सकते हैं इफिशियंसी के इफिशियंसी अगर लगा दूंगा ना तो बहुत फास्टली काम हो जाएगा। तो पिकैक्स लेनी पड़ेगी, क्योंकि मैं ऊपर का ब्लॉक इसलिए तोड़ रहा हूँ ताकि मैं ऊपर गोल्ड लगाना चाहता हूँ, ताकि थोड़ा ऊपर मतलब कम ब्लॉक लगते हैं गोल्ड के ना, तो थोड़ा सही भी लगता है। तो चलो उसको तोड़ देते और फिर गाइस उसको हम कलरफुल भी बना सकते हैं, तो उसको अभी तोड़ देते हैं सबसे पहले।
तो चलो इसको तोड़ दिया है। अभी मैं डर्ट यूज़ करता हूँ। नॉर्मली मेरे को, चलो इसकी जगह पे डर्ट लगते हैं। तो चलो ऊपर चढ़ देते हैं। अभी गोल्ड के ब्लॉक लगाना है यहाँ पे। तो चलो यहाँ पे गोल्ड का ब्लॉक, अभी क्राउच करके हमें काम करना है। तो बस इसके साइड पे हमें ब्लॉक लगाते चले जाना है। तो इस तरह से। और कोई नहीं, गोल्ड के ब्लॉक जितने हो सके मतलब ऊपर की लेयर करने वाले यार मैं कहाँ पे लगा दे रहा हूँ कि क्रॉस हेयर की मेरे को आदत नहीं है ना, इसलिए प्रॉब्लम हो रही है। बट कोई नहीं, सीख जाऊँगा। तो चलो ये भी हो गया, बस ऊपर की लेयर करेंगे, ज़्यादा कुछ नहीं। तो चलो गाइस देख सकते हो इस तरह से आपका सबसे ऊपर वाला प्लेटफॉर्म रहेगा। अभी जैसे ही मैं इसके ऊपर बीकन रख देता हूँ ना, तो बीकन एक्टिवेट हो जाएगा, इसके ऊपर पावर आ जाएगी। देखो तो देखो बीकन एक्टिवेट हो गया और एक साउंड अलग टाइप का साउंड आ गया, देख सकते हो ऊपर जा रहा है। इसको आप कलर भी चेंज कर सकते हो। अभी देखो मैं इसको डायमंड को मल्टीपल करके दिखा देता हूँ आपको। इसके ऊपर जैसे ही क्लिक किया, अभी देखो मेरा डायमंड जो है फर्स्ट और सेकंड रो में है, देख सकते हो। तो अभी मैं क्या कर सकता हूँ, इस डायमंड के ऊपर डबल टैप कर दूंगा ना तो मुझे मिल जाएगा ये दो डायमंड। तो देखो देखो दो डायमंड मिल गए। तो आपने बोला था इसके लिए इसको यूज़ कर सकते हो आप सर्वर में, इसलिए यूज़ कर रहा हूँ, ज़्यादा नहीं यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे थोड़े बहुत डायमंड बना लेता हूँ मैं, इसको बस डबल टैप करना है। देख सकते हो मैं एक स्टैप कंप्लीट बना लेता हूँ। तो चलो 64 हो गया। अभी मेरे को डायमंड की कोई कमी नहीं पड़ने वाली, बस मुझे अभी नेदराइट ढूंढने, तो नेदराइट से मुझे काफ़ी सारी चीज़ें तो मैं बना सकता हूँ गाइस। और गोल्ड के ब्लॉक देख लेता हूँ, डबल हो पाते हैं नहीं, ट्वेल्व है तो फोर्टी बन जाते हैं नहीं, देखते तो ओ ट्वेंटी फोर हो गए, बहुत बढ़िया। तो मैं अभी गोल्ड के ही बना लेता हूँ क्योंकि यार ये काफ़ी सही गोल्ड का हो रहा है, मतलब मैं रिपीट गोल्ड को यूज़ कर पा रहा हूँ, तो मैं यही बना लेता हूँ। तो चलो सही है, अभी नीचे मुझे गोल्ड का ही बनाना है, तो सबसे पहले नीचे उतरते हैं। तो चलो यार काफ़ी सही है, बस हमें एक एक लेयर एक्स्ट्रा बनानी है इस तरह से। अभी यार गाइस ये ग्लिच नहीं बोल सकते क्योंकि यार ये ट्रिक ही है माइनक्राफ्ट के अंदर, अब वर्क कर रही है, हम नॉर्मली सर्वाइवल में ही है फिर भी ये वर्क कर रहा है, मतलब बीकन का तो इतना यूज़ करना बनता ही है गाइस, क्योंकि यार अभी हम ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे, मतलब इसे हैक की तरह यूज़ नहीं करेंगे, जैसे क्रिएटिव चीज़ें में यूज़ कर रहे हैं, या आप गोल्ड का बना लो या आयरन का, कोई फर्क नहीं पड़ता, नॉर्मली सब अंदर पावर सेम ही होती है, इसलिए मैं थोड़ा लुक में अच्छा लगे इसलिए गोल्ड का बना रहा हूँ। तो चलो इस तरह से हो गया। अभी नीचे वाली लेयर भी मुझे बनानी है, उससे पहले उसको ले लेंगे, कोई नहीं। सबसे पहले डर्ट को तोड़ लो। तो चलो यहाँ पे गोल्ड लगा दिया, अभी बस मुझे इसको बाहर लेके आना है। तो चलो इस तरह से लेके आ जाना है बस। आपके पास एक स्टैक भी होगा ना गोल्ड का, तब भी कंप्लीट हो जाएगा। और मैंने गोल्ड कैसे बढ़ाया आपको पता ही है, बीकन से बढ़ाया। आप भी ऐसा यूज़ कर सकते हो गाइस, कोई इसमें मतलब बोल नहीं सकते, कोई चीट वगैरह नहीं है ये। ये नॉर्मल सी चीज़, नॉर्मल सी चीज़ है जो हम माइनक्राफ्ट में यूज़ कर पा रहे हैं। अब इसको माइनक्राफ्ट वाले कब फिक्स करेंगे तब उसका देखेंगे, बट यार ये फिक्स करने की कोई चीज़ नहीं लगता है, मेरे को लगता है ट्रिक होगी।
यार गोल्ड ब्लॉक खत्म हो गए। तो मेरे को सबसे पहले ऊपर का तोड़ के इसको मल्टीपल बना लेता हूँ सबसे पहले। तो बस डबल टैप दो, फिर से डबल टैप चार, फिर से double tap eighteen sixty thirty two. बस यार डबल टैप करना है और तो कुछ भी नहीं करना है। ये अलग ही ट्रिक है यार मेरे को, मतलब यार ये मिल जाए ना आपको नेदर स्टार तो भाई आपको कुछ कमी नहीं पड़ने वाली। आपके पास नेदराइट्स अनलिमिटेड होने वाले गाइस, मैं बोल रहा हूँ ना गाइस, इतना बढ़िया हैक है ये। बट मैं यूज़ नहीं करूँगा उसको, मतलब बोल सकते हो। बस मैंने बीकन बनाने के लिए गोल्ड का यूज़ किया है, और गोल्ड यार नॉर्मल इतनी मतलब बोल सकते हो फाइट लेने के लिए मैं इसका यूज़ नहीं करूँगा। मैं खुद ढूंढूंगा नेदराइट्स को और खुद ही देखूंगा कि मैक्सिमम ढूंढ पाऊँ, ऐसा चीट करके नहीं करेंगे क्योंकि वो सही नहीं लगता है गाइस। तो देख लेते हैं अभी पावर, मतलब मेरे को तीनों पावर मिल रही है गाइस। तो मैं यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ नॉर्मल से लोग है जो है, मेरे पास आयरन तो है, चलो सही है। नॉर्मल लोग जो है स्पीड ही लेते, तो मैं स्पीड ही लूँगा और इसके अंदर आयरन डाल देते हैं अभी और इसको एक्टिवेट कर लेते हैं। तो चलो एक्टिवेट हो गया है। अरे एक्टिवेट हुआ है तो मेरे को इफेक्ट क्यों नहीं दे रहा, दिख रहा है कुछ, एक बार देख लूँ। चलो चलो इफेक्ट आ गया, अभी आ गया गाइस, तो लेट आ गया। तो अभी मैं जिस जिसमें रेंज में रहूँगा ना तो मैं बहुत फास्टली भाग पाऊंगा। तो मैं स्पीड का इफेक्ट लिया है क्योंकि यार स्पीड काफ़ी सही होती है। यहाँ पे हमारे घर की तरफ फाइट का कोई सीन नहीं होता इसलिए। तो हमारा बीकन तो बन गया है। अभी बस मुझे इसको कलरफुल बनाना है, जो कि मैंने सोचा है कि यार हमारे इंडियन जो फ्लैग होता है ना उसके तरह ही कलर बना सकूँ। तो यार सबसे पहले मुझे ग्रीन, उसके बाद वाइट और फिर उसके बाद ऑरेंज कलर का लगाना है। तो उस, उस तरह से करेंगे, उसके लिए मुझे ग्लास की ज़रूरत पड़ेगी। तो मुझे ग्लास बना के फटाफट लेके आ जाता हूँ, नॉर्मली कलर के ग्लास। तो ऑरेंज तो मेरे पास थे, वाइट कलर के भी है यार, बोन मिल से बन जाएंगे, और ग्रीन तो यार नॉर्मली हमारे पास लैपिस से बन जाएंगे। तो मैं फटाफट ग्लास बना के लेके आना पड़ेगा मुझको। तो चलो यार फटाफट मैं ग्लास बना के रख लेता हूँ। तो चलो गाइज मैं यहाँ से ग्लास बना रहा हूँ। अभी बस मेरे को ऑरेंज ग्लास बनाने हैं, तो उसके लिए रेसिपी तो देख ली है मैंने, मेरे को बस थोड़े से ग्लास बनाने हैं। तो यार यहाँ पे सिक्सटी बन गए। तो चलो यहाँ से मेरे को एक ही ज़रूरत होती है नॉर्मली, तो बन गए, गए एक बार देख लो। तो चलो काफ़ी बन गए। बेसिकली मैं बात करूँ ना, एक ही ज़रूरत होती है, बट मैंने थोड़ी और बना लिया है क्योंकि यार मैं तो चलो डाई वगैरह अंदर रख देते हैं और अभी चलते हैं हमारे तरफ। अभी देखो हमें इंडियन फ्लैग तो मतलब बोल सकते हो थोड़ा सा लुक आएगा उसका, जैसे कि हमारे पास नॉर्मल कलर होता है, सबसे पहले ग्रीन, उसके बाद व्हाइट और सबसे फाइनली ऑरेंज। तो इसी कलर में हम उसको बीकन का जो कलर है बना सकते हैं। बस आपके पास ग्लास का कोई भी रख सकते हो। मैंने ग्लास प्लेन यूज़ किया ताकि मतलब बोल सकते हो ना दिखेगा नहीं ग्लास प्लेन। आप ब्लॉक भी यूज़ कर सकते हो ग्लास के, कोई उसमें फ़र्क नहीं पड़ता। तो अभी मैं क्या करूँगा, पाँच पाँच की रेंज में यूज़ करूँगा। तो इसके लिए मुझे सबसे पहले इसके ऊपर लगाने पड़ेंगे सबसे पहले ग्रीन। तो ये देख लेता हूँ ग्रीन ये, तो चलो ग्रीन स्टेन है, बस मुझे इसके ऊपर लगा देना है, क्राउच करना है और बीकन का आवाज़ काफ़ी सही आता है, क्राउच करना है और बस लगा देना है। अभी देखो इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो देख सकते हो गाइस बीकन का कलर चेंज हो गया है, पूरा ग्रीन कलर का हो गया है बीकन का ऊपर की लाइट्स। अरे बहुत पावरफुल चीज़ होती है गाइस माइनक्राफ्ट के अंदर। तो अभी मैं इसके ऊपर पाँच लेवल ऊपर जाके फिर व्हाइट लगाऊंगा, फिर उसके बाद ऑरेंज। ऑरेंज ऊपर कितना भी रहेगा उसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा हमें, बस थोड़ा लुक में सही लगने के लिए बनाने वाले हैं। थोड़ा कुकीज़ भी खा लो क्योंकि यार दिवाली तो खाएंगे कैसे नहीं, मिठाई तो खा लेते हैं, चलो सही है। ये पंपकिन पाई है गाइस, कुकीज़ तो यार वो थ्री लेवल थ्री पे दे रहा है, तो छोड़ दो बोला उसको लेवल थ्री कब तक करें, क्योंकि मुझे कैटोग्राफर की ज़रूरत है अभी, कैटोग्राफर से ट्रेड करना है। तो चलो यार मैंने गिने ही नहीं, रुको एक बार गिन लूँ। ओ गाइस तो ये वन टू टू हो गए। अभी चलते हैं सीधा ऊपर।
टू थ्री फोर फाइव तो चलो फाइव हो गए। अभी एक ऊपर लेंगे क्योंकि इसके ऊपर लगाने वाले हैं हम। तो क्राउच करेंगे क्योंकि हमें यहाँ पे ग्लास लगाना है। तो बस आपको अभी क्या करना है, ये जो मैं इस ब्लॉक पे हूँ ना, इस पर मुझे ग्लास लगा देना है। ये इस तरह से। अरे यार कहाँ पे लग गई, देखो इसलिए मैंने ज़्यादा ग्लास बना के लेके आया था क्योंकि मुझे पता था गलत लगने वाले हैं। तो चलो यहाँ पे लगा दिया। अभी हो गया नीचे वाला ग्रीन, ये ऊपर वाला व्हाइट। तो इस तरह से मुझे करते चले जाना है। अब ऊपर वाला ऑरेंज, इसके ऊपर पाँच ब्लॉक लेने। तो चलो चलते हैं अब इसके ऊपर पाँच ब्लॉक लेकर। मैंने डर्ट इसलिए उसकी क्योंकि जल्दी तोड़ सकूँ मैं। One two three four five. तो चलो और एक मतलब ठीक है, ये हो गया नीचे वाले फाइव और ये हमारा ऊपर वाला ब्लॉक। तो अभी क्राउच करते हैं और इसके ऊपर भी लगा देते हैं। हमारे पास फाइनली हमारे पास ऑरेंज कलर का जो कि ये है। तो चलो यार हमारा इंडियन फ्लैग काफ़ी सही होता है, तो चलो इसको लगा देते हैं। तो चलो यार ये लग गया, अभी देख सकते हो, ये देख सकते हो पूरा ऑरेंज ऊपर हो गया और नीचे। अब यहाँ पे हम जो बीच वाला चक्र हो वो बना नहीं सकते, किसे बनाए मतलब ये बोल सकते हैं एक लाइट टाइप है। तो चलो इसको अभी तोड़ना है तो देख सकते हैं कितना बढ़िया लगता है। शॉवेल तो मैं लेके आया हूँ, चलो इसको नीचे चलते हैं सीधा, बस हम इसको तोड़ते नीचे लेके जाना है। तो चलो इसको तोड़ दिया अभी। अभी देखते हैं गाइस दूर से कि लुक में लगता कैसा है। क्राउच बटन हटा जा। तो ये देखो गाइस कितना काफ़ी सही लग रहा है, देख सकते हैं हमारा बीकन जो कि लुक में काफ़ी सही लग रहा है हमारे इंडियन फ्लैग की तरह। तो यार ये पसंद आता है ना गाइस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा गाइस एक मोटिवेशन के लिए, क्योंकि यार आपका लाइक एक, एक लाइक आपका काफ़ी मेरे को मोटिवेट करता है गाइस। तो यार मेरी हेल्थ भी बहुत कम हो रही है यार, मेरा हंगर बार इतना क्यों बढ़ रहा है। तो चलो कोई नहीं। तो यार यही थी आज की वीडियो। आज की वीडियो हमने ज़्यादा कुछ नहीं किया, बेसिकली बीकन बनाया और हमने दिवाली सेलिब्रेट की बोल सकते हो माइनक्राफ्ट के अंदर, क्योंकि यार ये मतलब ये कुछ मेमोरीज होते हैं जो हमें याद रखने होंगे माइनक्राफ्ट के अंदर। ऐसे ही हम ट्राई करेंगे हर एक फेस्टिवल में हम ऐसी कुछ बना सके माइनक्राफ्ट के अंदर चीज़ें, तो काफ़ी सही रहेगा। तो बीकन हमने बनाया दिवाली के दिन, तो मुझे अच्छे से याद रहेगा, मतलब मैं अभी कितने भी दिन के बाद भी अगर याद करूँगा तो मुझे याद रहेगा कि बीकन मैंने इस तरह से बनाया। और कौन कौन फायर कर रहा है भाई मेरे पे, वो रहा स्केलेटन। तो भाई हमारे पास लेवल फाइव का एरो है भाई, तो हमसे पंगे क्यों ले रहा है। तो चलो यार इसको एक, इसको अभी ख़त्म कर देते। तो चलो ये उड़ गया। तो गाइस यही थी आज की वीडियो। तो गाइस वीडियो पसंद आती है ना गाइस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, अपने दोस्त के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए गाइस। इसी तरह से आपको अच्छे अच्छे गेम प्लेस तो मिलते ही जाने वाले गाइस और बहुत बढ़िया चीज़ें मिलने वाले गाइस इस चैनल पे। तो बस सब्सक्राइब कर दिए गाइस और शेयर करना है गाइस। और गाइस आपको पता है पबजी अनबैन होने वाला है गाइस और इंडियन वर्जन आने वाला है, बट यार डेट का मतलब बोल सकते हो कि कुछ मतलब क्या हो रहा है, डेट आगे पीछे हो रही है, मतलब आज का मतलब बोल सकते हो ना कि जो डेट है मतलब ट्वेल्व या थर्टीन तारीख को कुछ ट्रेलर वगैरह आने का डेट थी, बट यार वो कुछ इशू के कारण वो मतलब बोल सकते हो आगे हो गई है। तो यार आप ऐसा ध्यान के चलो कि हमारा जो गेम है इसी मंथ में आएगा दिवाली के बाद। तो इतना अगर मन के बो-, बोल के चलोगे ना, ध्यान में रखोगे ना, तो शायद अगर जल्दी आ गया तो हमारे लिए अच्छी बात है, क्योंकि यार ये पबजी के ऊपर है और साथ साथ गवर्नमेंट भी क्या लेता है हमें, मतलब ये सब अंदर की बातें ये बताते नहीं है। बट यार अनबैन का उन्होंने डिसीजन तो ले लिया है क्योंकि उन्होंने पोस्ट किया था, तो अनबैन होने वाला है, इसकी कोई मतलब बोल सकते हो अनबैन होने ही वाला है, बट थोड़ी डेट आगे पीछे हो सकती है। तो हो जाएगा गाइस ये, क्योंकि अपना पबजी जो है आप मेरे से भी हार्ट लिंक है गाइस, बहुत पसंद है आपने को भी पबजी, बट यार मेरा इतना अच्छा डिवाइस नहीं है तो इसलिए मैं उसका मतलब गेम प्लेस वगैरह नहीं डाल पाता।
तो यार कोशिश करेंगे जब अच्छा डिवाइस लूँगा तो उसके भी गेम प्लेज आएंगे। तो यही थी आज की वीडियो गाइस, और मिलते हैं नेक्स्ट में गाइस। नेक्स्ट में हम कुछ कैटोग्राफर से ट्रेडिंग वगैरह करेंगे और साथ ही साथ मैं क्या करूँगा, ट्रेडिंग करके देख सकते हैं, ओके ट्रेडिंग करके देख लेता हूँ कुछ मुझे मैप वगैरह मिल पाते हैं या नहीं। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में guys, thank you for watching.